तो चलिए आज हम एक नया चैप्टर चालू करने जा रहे हैं। इस चैप्टर का नाम है Coordinate Geometry. क्लास नाइन में भी आपने इसके बारे में पढ़ा है। क्लास नाइन में आपने ये जाना होगा कि अगर किसी पॉइंट के पोजीशन को अगर हमें बताना हो तो आपको इस तरह से दो परपेंडिकुलर लाइंस की जरूरत पड़ती है। ठीक है, ये दोनों लाइंस आपस में क्या है, एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, जो एक दूसरे को कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट कर रहे हैं। ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ठीक है, ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है इसको क्या हम लोग बोलेंगे, इसको हम लोग बोलते हैं ओरिजिन। ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ओरिजिन। अच्छा, एक लाइन इसमें क्या है, देखिए वन लाइन, ये एक्स एक्सिस जो है वो आपका हॉरिजॉन्टल लाइन है, यानी horizontal lines are called x axis, जिसको हम लोग एब्सिसा बोल सकते हैं। इसी तरह से एक लाइन आप देख रहे हैं वर्टिकल है, ठीक है, तो जो वर्टिकल लाइन है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, वाई एक्सिस, जिसको हम लोग ऑर्डिनेट भी बोल सकते हैं। तो ये जो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है, ये जो एक प्लेन है, है ना, ये जो प्लेन है जिसमें एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, तो इस प्लेन, पूरे प्लेन को क्या बोलते हैं हम लोग, तो इस प्लेन को हम लोग बोलते हैं कार्टेशियन प्लेन। ठीक है, कार्टेशियन प्लेन। तो ये याद रखिएगा, इस प्लेन का नाम हमने क्या दिया है, कार्टेशियन प्लेन। अब आप यहाँ ध्यान दीजिए, ये प्लेन जो है वो फोर पार्ट में डिवाइडेड है। देखिए first part, second part, third part and fourth part. तो हर एक पार्ट को हम लोग क्या बोलेंगे, तो each part is known as quadrant. ये अभी आपने पढ़ा होगा क्लास नाइन में। देखिए इसको क्या बोलेंगे, क्वाड्रेंट। तो ये आपका जो है फर्स्ट क्वाड्रेंट है, तो यहाँ आप लिख सकते हैं ये हमारा फर्स्ट क्वाड्रेंट है। सिमिलरली ये हो गया हमारा सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट। इसी तरह से आप ये लिख सकते हैं, ये आपका हो गया third quadrant and this one is the fourth quadrant. ठीक है, यहाँ पर आप इस तरह से लिख लीजिए फोर्थ क्वाड्रेंट। ठीक है, तो ये फोर क्वाड्रेंट हो गया हमारे पास, first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant. अब आता है कि इस क्वाड्रेंट में साइन क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं एक्स एक्सिस क्या है हमारा, पॉजिटिव है, और यहाँ पे अगर हम वन टू थ्री फोर इस तरह से लिखते हैं तो ये भी हमारा क्या है, one two three four five, ये भी क्या है हमारे पॉजिटिव नंबर्स हैं। तो इस क्वाड्रेंट का जो साइन होगा हमेशा याद रखिएगा, एक्स को हम लोग पहले लिखते हैं, वाई को उसके बाद बताते हैं। तो एक्स एक्सिस में देखिए ये साइंस क्या है, पॉजिटिव है, तो यहाँ पॉजिटिव लिखा मैंने, ये भी पॉजिटिव है, तो ये हो गया प्लस प्लस। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट का साइन अगर आपसे पूछा जाए तो प्लस प्लस, ये सब आपने क्लास नाइन में स्टडी किया होगा। देखिए सेकंड क्वाड्रेंट क्या हो गया, तो ये पहले हम लोग क्या बताएंगे हमेशा एक्स एक्सिस के बारे में। तो एक्स एक्सिस क्या हमें माइनस में है, तो यहाँ लिख लीजिए माइनस, और वाई एक्सिस क्या हमें प्लस में है, तो ये हो गया plus minus plus. Third quadrant में देखिए एक्स भी हमारा माइनस में है, वाई भी हमारा माइनस में है, तो इसका साइन क्या हो जाएगा, माइनस माइनस। ठीक है, और फोर्थ क्वाड्रेंट में अगर आप ध्यान दीजिएगा तो यहाँ देखिए एक्स क्या है प्लस में, तो यहाँ हम लोग लिख लेंगे प्लस, और वाई क्या है माइनस में, तो यहाँ हो गया माइनस। ये आपने समझा। देखिए यहाँ प्लस प्लस, यहाँ माइनस माइनस, यहाँ माइनस प्लस, यहाँ प्लस माइनस, इस तरह से भी आप समझ सकते हैं। और ओरिजिन का अगर आपसे कोऑर्डिनेट पूछा जाए, अच्छा अब आता है कि कोऑर्डिनेट क्या है। मान लीजिए किसी एक पॉइंट को आप पहले स्टडी करिए। देखिए मान लीजिए यहाँ पर मैंने एक पॉइंट बना लिया यहाँ पर, ठीक है, इस पॉइंट का नाम मैंने दे दिया ए। तो ये पॉइंट का नाम अगर हम ए देते हैं तो ए कहाँ पर है, एक्स के एक्स एक्सिस पर कहाँ पर, देखिए एक्स एक्सिस पर कहाँ पर है, फोर पे, तो यहाँ पर हमने क्या लिखा फोर। और वाई एक्सिस पे कहाँ पर है ये, कहाँ पर है बताइए, टू पर है, तो यहाँ क्या लिखा मैंने, टू। तो ये जो ये फोर है ये आपके लिए क्या है, एब्सिसा है, ठीक है। एक्स एक्सिस पर है तो क्या बोलेंगे इसको, एब्सिसा है। और ये टू क्या है आपके लिए, ऑर्डिनेट है, ये टू क्या है, ऑर्डिनेट है। तो four and two, abscissa and ordinate दोनों को मिलाकर एक साथ अगर हमको बोलना हो तो हम लोग क्या बोलते हैं, कोऑर्डिनेट। यानी coordinate of point A is four and two. ये आपने समझा, coordinate of point A is four and two. तो फोर यहाँ पर क्या है, एब्सिसा है, टू क्या है हमारे लिए, ऑर्डिनेट है। यहाँ तक आपको क्लियर है सब कुछ कि कोऑर्डिनेट कैसे बोलेंगे, ऑर्डिनेट क्या है, एब्सिसा क्या है, ये सब आपको पता होना चाहिए। अब अगर बात आता है कि यही पॉइंट है ना, अगर ये पॉइंट ए सपोज करिए अगर एक्स एक्सिस पर होता तो क्या होता, अगर ये पॉइंट ए अगर वाई एक्सिस पर होता तो क्या होता। तो इस पर फिर हम लोगों को डिस्कस करना है कि पॉइंट्स ऑन एक्सिस है ना, पॉइंट्स ऑन एक्सिस। अच्छा यहाँ पर लिख लेते हैं, देखिए मान लीजिए पॉइंट्स ऑन एक्सिस, अगर ये पॉइंट्स एक्स एक्सिस पर है, देखिए अगर ये पॉइंट्स एक्स एक्सिस पर हो तो यहाँ पर एक्स एक्सिस पर होने पर क्या होता है, ऑर्डिनेट जीरो हो जाएगा। अगर एब्सिसा पर रहे तो ऑर्डिनेट जीरो, ऑर्डिनेट पर रहे अगर पॉइंट तो एब्सिसा जीरो है ना। तो एक्स एक्सिस पर होने से क्या हो जाएगा, ऑर्डिनेट इसका जीरो हो जाएगा, ऑर्डिनेट क्या होगा बताइए, जीरो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसी तरह से अगर ये पॉइंट अगर वाई एक्सिस पर रहे तो क्या हो जाएगा, इसका एब्सिसा जीरो हो जाएगा, एब्सिसा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये आपने समझा। अब इसको एग्जाम्पल से समझिए तो आपको और क्लियर हो जाएगा। देखिए मान लीजिए ये पॉइंट यहाँ पर और एक पॉइंट अगर मैं बना दूँ, यहाँ पर एक पॉइंट अगर हम लोग कर लेते हैं और इस पॉइंट का नाम मैंने दिया है बी, ठीक है, इस पॉइंट का नाम क्या है, बी। तब इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, अगर आपसे पूछा जाए कि बी का कोऑर्डिनेट बताइए तो पॉइंट बी का कोऑर्डिनेट क्या लिखेंगे, क्योंकि ये कहाँ पर है, एक्स एक्सिस पर है, तो एक्स में कहाँ पर है, सिक्स पे है, तो यहाँ पर लिख लिया सिक्स। और वाई पे कहाँ पर है, देखिए ना वाई में ऊपर की ओर है ना नीचे की ओर है, यानी कि ये कहाँ पर है, जीरो पर ना, यानी क्या कहा है मैंने कि एक्स एक्सिस पर होने से ऑर्डिनेट क्या होता है, जीरो। देखिए एक्स एक्सिस पर ये पॉइंट है ना बी, तो इसका ऑर्डिनेट क्या है, देखिए यहाँ पर ये क्या है, ऑर्डिनेट है ना, तो इसका ऑर्डिनेट क्या हो गया, जीरो। ये आपने समझा। अगर यही पॉइंट का हम बात करें, अगर एक पॉइंट ले लेते हैं सी, ठीक है, मान लीजिए यहाँ एक पॉइंट दे दिया मैंने सी, इस पॉइंट का पूछा जाए आपसे कोऑर्डिनेट क्या होगा, ऑर्डिनेट और एब्सिसा नहीं, कोऑर्डिनेट क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए ये पॉइंट कहाँ पर है बताइए, वाई एक्सिस पर है ना। अगर वाई एक्सिस पर है तो यहाँ पर अभी आपने क्या पढ़ा कि वाई एक्सिस पर होने से एब्सिसा जीरो होता है, तो एब्सिसा जीरो हो गया और यहाँ क्या हो गया फाइव, तो जीरो फाइव। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, बहुत स्टूडेंट यहाँ करते हैं फाइव जीरो लिख देते हैं, ठीक है, पहले फाइव देख लेते हैं फिर जीरो, फाइव एंड जीरो, तो वो रॉन्ग हो जाएगा। जब भी आपको बताना है तो पहले उसको आपको एक्स एक्सिस का वैल्यू बताना है, ठीक है, हमेशा याद रखिएगा एक्स एक्सिस को पहले लिखना है, वाई एक्सिस को बाद में लिखना है। तो सी का कोऑर्डिनेट यहाँ क्या हो जाएगा बताइए, सी का कोऑर्डिनेट अगर हम यहाँ लिखते हैं तो सी का कोऑर्डिनेट, तो सी का कोऑर्डिनेट क्या लिखेंगे हम लोग, जीरो एंड फाइव। देखिए यहाँ पर क्या था, ऑर्डिनेट जीरो हुआ था, यहाँ पर एब्सिसा जीरो हो गया, क्योंकि पॉइंट सी लाई ऑन किसमें, वाई एक्सिस पर है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा यहाँ पर ये एब्सिसा, यहाँ पर एब्सिसा आपका जीरो हो चुका है और यहाँ पर ऑर्डिनेट आपका जीरो हो गया। तो ये आपको बहुत याद रखना होगा अच्छी तरह से, क्योंकि ये याद भी रखने की जरूरत नहीं है, बस आप समझ लीजिए, क्योंकि एक्स एक्सिस पर है तो क्या होगा, ऑर्डिनेट जीरो, वाई एक्सिस पर है तो एब्सिसा जीरो, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, अगर कोई पॉइंट, अगर एक पॉइंट, अच्छा एक वर्ड आपने सुना होगा कोलिनियर, ठीक है, बताइए इसका मतलब क्या होता है, कोलिनियर। ये भी आपने कहीं ना कहीं क्लास नाइन में भी सुना होगा। कोलिनियर का मतलब क्या है, तो सपोज करिए कि अगर ये तीनों पॉइंट अगर एक स्ट्रेट लाइन पर आ जाए, ये तीनों पॉइंट्स अगर हम लोग मान लीजिए एक लाइन ड्रॉ करें और ये लाइन पर तीनों पॉइंट अगर लाई करे, है ना, एक स्ट्रेट लाइन पर अगर तीनों पॉइंट लाई कर जाए तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, कोलिनियर। ये आपने समझा कि अगर तीन पॉइंट्स अगर आपके पास है और तीनों पॉइंट से अगर आप एक लाइन ड्रॉ करते हैं और ये लाइन पर ही तीनों पॉइंट अगर आ जाए तो ये क्या कहलाएगा, ये कोलिनियर कहलाएगा। The points are called collinear. कब? जब जब आ, वो तीनों पॉइंट से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर सकते हैं आप तो, ठीक है। मान लीजिए अगर इस तरह से लाइन है आपके पास, एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट यहाँ और एक पॉइंट यहाँ है। अब आप यहाँ क्या करेंगे, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते, ठीक है, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते, यानी हम लोग क्या बोलेंगे, the given points are not collinear. ये आपने समझा कि the given points are not collinear. और अगर यहाँ पर suppose A B and C से अगर आपने एक लाइन ड्रॉ किया, अगर वो लाइन स्ट्रेट हो गया तो हम लोग बोल सकते हैं कि A B and C are collinear points. यहाँ तक आपने समझा। अब अगर बात आता है कि what is origin, है ना, अब अगर बात आता है कि what is origin, तो ओरिजिन क्या है, इंटरसेक्शन पॉइंट है इन दो एक्सिस का। तो the intersection point of axes, है ना, the intersection point of x axis and y axis is called ordinate. ये आप लिख सकते हैं कि जो इंटरसेक्शन पॉइंट है x axis and y axis का, वो क्या कहलाएगा, ऑर्डिनेट, सॉरी ओरिजिन। अब आता है कि ओरिजिन का अगर आपसे पूछा जाए कोऑर्डिनेट क्या होगा, ओरिजिन का कोऑर्डिनेट क्या होगा, तो देखिए ओरिजिन का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा बताइए। तब इसमें हम लोग क्या लिखेंगे, जीरो जीरो, है ना। एब्सिसा भी क्या होगा, जीरो होगा, ऑर्डिनेट भी क्या होगा, जीरो होगा। तो यहाँ हम बोल सकते हैं कि ओरिजिन का जो कोऑर्डिनेट है वो क्या है, जीरो जीरो। ये भी आपने समझा। तो अब देखिए हमें क्लास टेन में इसमें क्या पढ़ना है, ये सब आप क्लास नाइन में कहीं ना कहीं स्टडी कर चुके होंगे। अब क्लास टेन में क्या है ना, आपको एक पॉइंट ए दिया हुआ है और एक कहीं ना कहीं अनदर पॉइंट दिया रहेगा और उस दोनों के बीच में आपको डिस्टेंस निकालना होगा। यानी कि अभी तक हम लोग सिर्फ पॉइंट पर डिस्कस कर रहे थे क्लास नाइन में, अब हम लोग एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच में डिस्टेंस, उनके सेक्शन फॉर्मूला, अगर बीच में अगर कोई पॉइंट आए तो उसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, इन सब बातों पर डिस्कस करेंगे क्लास टेन में। देखिए एक एग्जाम्पल लेके आप समझिए। मान लीजिए यहाँ एक पॉइंट आपके पास देखिए और एक पॉइंट अगर हम कहीं और ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। देखिए इसका कोऑर्डिनेट मैंने क्या लिखा था, फोर एंड टू, और एक पॉइंट अगर मैंने यहाँ पर इस तरह से ड्रॉ कर लिया, मान लीजिए यहाँ एक मैंने पॉइंट बना लिया और इसका नाम मैंने ए बी सी, ये सी था ना पॉइंट, ये मान लेते मैंने डी नाम दे दिया। पॉइंट डी का कोऑर्डिनेट क्या होगा, पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए पॉइंट डी का कोऑर्डिनेट क्या होगा। तो पॉइंट डी कहाँ पर लाई कर रहा है, एक्स एक्सिस पर कहाँ पर लाई कर रहा है, सिक्स पर। तो यहाँ मैंने लिख लिया सिक्स। सिक्स क्या है इसका, एब्सिसा है, याद रखिएगा सिक्स क्या है, एब्सिसा।
ऑर्डिनेट क्या होगा, तो यहाँ देखिए, इसको अगर यहाँ देखेंगे आप तो इस तरह से ये फाइव नंबर पे है ना, तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं ऑर्डिनेट इसका कितना फाइव है, यानी डी का एब्सिसा है सिक्स, ऑर्डिनेट है फाइव, और कोऑर्डिनेट क्या है, दोनों को मिला के क्या बोलते हैं हम लोग, कोऑर्डिनेट। तो कोऑर्डिनेट कितना है सिक्स फाइव। अब अगर आपसे पूछा जाए कि ए से डी के बीच में आप डिस्टेंस फाइंड आउट करो, ठीक है, ए से बी डी के बीच में अगर आपको डिस्टेंस निकालना है तो इसी के बारे में हम लोग को क्लास टेन में पहले एक्सरसाइज में पढ़ना है, और इसी पर एक फॉर्मूला है distance formula. What is distance formula? तो अब हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे कि what is distance formula, distance formula होता क्या है, कैसे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच का डिस्टेंस हम लोग इस तरह से कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए पॉइंट ए से पॉइंट डी के बीच में डिस्टेंस है, ये हम कैसे निकालेंगे, तो इसी पर आपको डिस्कस करना है। तो चलिए पहले ये जान लेते हैं कि डिस्टेंस फॉर्मूला क्या है, फिर उसको हम लोग डिराइव करेंगे कि ये फॉर्मूला आया कहाँ से। तो देखिए सबसे पहले आपको जानना होगा कि डिस्टेंस फॉर्मूला क्या है। तो जैसा कि आप जानते हैं, देखिए कि डिस्टेंस फॉर्मूला डिस्टेंस फॉर्मूला ये याद रखिएगा, ये डिस्टेंस फॉर्मूला है। पहले फॉर्मूला क्या है वो देख लेते हैं, फिर इसको हम लोग डिराइव करेंगे। देखिए फॉर्मूला ये है, यहाँ पर है x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। अगर सपोज आपको क्या निकालना है यहाँ पर ए डी, ए डी का, ए से डी का अगर आपको डिस्टेंस निकालना है तो फॉर्मूला ये आप अप्लाई करेंगे। यहाँ पर x two minus x one क्या होता है, तो ये देखिए इसको आप बोल सकते हैं यहाँ पर ये एक्स वन हो गया आपके लिए, ये आपके लिए क्या है यहाँ पर एक्स टू है, ठीक है, ये आपके लिए क्या है वाई वन है, और ये क्या है आपके लिए वाई टू है। तो x two minus x one कर लीजिए, y two minus y one कर लीजिए, और इस तरह से आप इजीली इसको निकाल सकते हैं। अब बात आता है कि ये फॉर्मूला कैसे याद करें, क्या ये फॉर्मूला हमको लर्न करना पड़ेगा, है ना, ये फॉर्मूला आया कहाँ से, ये कैसे क्रिएट हुआ, इन सब बातों पर फिर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहले ये देख लेते हैं कि डिस्टेंस फॉर्मूला आया कहाँ से। अब देखते हैं ये डिस्टेंस फॉर्मूला क्या है और ये कैसे ड्राइव करते हैं। देखिए डिस्टेंस फॉर्मूला के लिए यहाँ मैंने एक पॉइंट ले लिया, सपोज इस पॉइंट का नाम है ए, और यहाँ एक पॉइंट ले लिया मैंने बी, ठीक है। इन दोनों पॉइंट के बीच में अगर आपको डिस्टेंस निकालना हो, देखिए इसको पहले मैंने यहाँ ज्वाइन कर लिया और इन दोनों पॉइंट के बीच में हमको डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। यहाँ पर आप क्या करिए, यहाँ एक परपेंडिकुलर आप डाल लीजिए, ठीक है। इस तरह से मैंने एक परपेंडिकुलर लाइन यहाँ ड्रॉ कर लिया, यहाँ भी आप एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर लीजिए, ठीक है, और यहाँ पर एक परपेंडिकुलर लाइन मैंने यहाँ डाल लिया। तो आप यहाँ पर पहले कुछ नाम ले लेते हैं। देखिए ए बी मैंने यहाँ नाम दे दिया सी, ये डी, ये मान लीजिए ई, ये ओरिजिन है तो ओ नाम दे दिया मैंने यहाँ पर। अब आप यहाँ देख पा रहे हैं ये हमारा क्या है, horizontal line that is x axis, जिसको एब्सिसा बोलते हैं हम लोग, हो गया y axis that is ordinate, ठीक है, ये आपका क्या हो गया ऑर्डिनेट। अब आप देखिए ध्यान से, इस ट्रायंगल में अगर हम जाते हैं तो ये ट्रायंगल आपका क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, क्योंकि हमने यहाँ पर परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है, यहाँ भी मैंने परपेंडिकुलर डाला, ये परपेंडिकुलर है, तो ऑब्वियसली ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। अगर ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसमें हम लोग क्या अप्लाई कर सकते हैं, बाई पाइथागोरस थ्योरम से हम लोग इसमें से ये फॉर्मूला डिराइव कर सकते हैं। इजीली आप देखिएगा ये फॉर्मूला डिराइव हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर इसको कैसे हम लोग डिराइव करेंगे, तो मान लेते हैं कि इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट देखिए ये एक्स एक्सिस है, तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस को मैंने लेट कर लिया एक्स वन, ये डिस्टेंस को क्या मैंने लेट किया एक्स वन। अगर ये एक्स वन मैंने लेट किया और ये डिस्टेंस को आप मान लीजिए क्या है एक्स टू, कहाँ से, ओरिजिन से लेकर डी तक, है ना, ओ डी को। अब देखिए इसी तरह से अगर इस लाइन पर हम देखें तो सी से लेकर ए तक का डिस्टेंस, यानी ये डिस्टेंस क्या होगा आपका, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस ये होगा ना आपका वाई वन, ठीक है, क्योंकि यहाँ से अगर आप इसको नोटिस करते हैं यहाँ पर तो ये आपका हो जाएगा वाई वन। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर क्या लिया, ये वाई वन, क्योंकि यहाँ देखिए ए से सी तक का डिस्टेंस क्या है वाई वन, तो ये क्या हो जाएगा ई डी कितना हो जाएगा वाई वन। उसी तरह से अगर हम बी बी से डी तक का बात करें, अगर ये पॉइंट अगर यहाँ से देखिए आप यहाँ तक बी पॉइंट तक, तो ये कितना हो गया आपका वाई टू। तो उसी तरह से इसको मैंने लिख लिया क्या वाई टू, ये आपने समझा है ना, ध्यान दीजिएगा। ये क्या हो गया देखिए X one X two Y one Y two, ठीक है, ये वाई वन हो गया, मतलब ए सी बोलिए चाहे ई डी बोलिए वाई वन है, और बी डी कितना है वाई टू है। अब आप यहाँ ध्यान दीजिए, अगर आपसे ये पूछा जाए यहाँ पर देखिए, अगर आपसे पूछा जाए बी ई कितना होगा, बी ई देखिए यहाँ से बी ई कितना होगा, तो Y two minus Y one होगा ना। देखिए बी से लेकर डी तक से डिस्टेंस से अगर हम ई से डी का डिस्टेंस को माइनस कर दें, मतलब वाई टू से अगर वाई वन को माइनस कर दें तो ये निकल जाएगा ना, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे बताइए, Y two minus Y one, ये आपने समझा, ठीक है। ये क्या है बी से ई तक का डिस्टेंस। अब इसी तरह से आप देखिए सी डी अगर आपको निकालना हो, यहाँ देखिए सी से डी तक आपको निकालना हो सी डी, तो क्या करेंगे एक्स टू में से एक्स वन को माइनस कर देंगे। देखिए X two minus X one तो सी डी निकल जाएगा ना। ध्यान समझिएगा, इस पूरे डिस्टेंस से यानी कि ओ डी से अगर हम ओ सी माइनस कर दें तो सी डी निकल जाएगा, यानी एक्स टू से अगर एक्स वन को माइनस कर दें तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं बताइए, X two minus sorry X one, X two minus X one, ये आपने समझा। तो अब अगर इस राइट एंगल ट्रायंगल में आते हैं तो इन राइट ट्रायंगल कौन सा नाम बताइए आप, इसका क्या नाम लिखेंगे, ए बी ई। तो in right triangle A B E में अगर आप आ जाते हैं तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं बाई पाइथागोरस थ्योरम। अच्छा एक चीज़ अगर आपको ये सब यहाँ लिखना हो तो आप लिख सकते हैं कि ओ सी कहाँ से आया, देखिए ओ सी कितना आपका, ओ सी ये कितना बताइए एक्स वन, फिर ओ डी कितना आपके पास, ओ डी ये कितना है एक्स टू। इसी तरह से आप लिख सकते हैं कि आपके पास ई डी कितना, देखिए ई डी ई डी कितना है वाई वन, और बी डी कितना है, बी डी ये कितना है वाई टू, ठीक है। और इसके बाद आप थोड़ा सा और लिख लीजिए यहाँ पर कि अगर आपको सी डी निकालना हो तो इस तरह से हमने अगर सी डी निकाला तो सी डी निकालने के लिए आप क्या करेंगे, O D minus O C करेंगे, ठीक है, क्या करेंगे O D minus O C, तो ये कितना हो जाएगा X two minus X one. Similarly अगर आप निकालते हैं यहाँ से बी ई, तो बी ई निकालने के लिए आप क्या करेंगे, बी डी करेंगे ना, बी डी माइनस बताइए ई डी, तो ये कितना हो गया आपका Y two minus Y one. अब यही वैल्यू आपको यहाँ पुट कर लेना है। तो देखिए in right triangle A B E में अगर हम जाते हैं तो A B square, A B क्या है यहाँ पर हाइपोटेनियस है ना, तो A B square equal to आपने क्या पढ़ा है, ए बी स्क्वायर अगर निकालना हो तो B E square plus A E square, B E square plus A E square. अब देखिए हमारे पास बी ई कितना है, तो बी ई कितना था बताइए, क्या है यहाँ पर, y two minus y one का स्क्वायर प्लस ए ई कितना हमारे पास, ए ई, तो ए ई किसके इक्वल होगा, देखिए ए ई इक्वल होगा ना सी डी के। अब आप पूछेंगे हमने तो सी डी निकाला था, ए ई तो हमारे पास था नहीं, तो C D is equal to A E होगा ना। अब यहाँ लिख सकते हैं कि सी डी ए ई के इक्वल है, तो यहाँ पर देखिए अगर ये x two minus x one है तो ये भी कितना हो जाएगा, x two minus x one होगा, क्योंकि सी डी ए ई के इक्वल है। तो यहाँ भी हम लिख सकते हैं देखिए x two minus x one का होल स्क्वायर, और अगर हम ए बी निकालें यहाँ से तो स्क्वायर हट जाएगा तो क्या हो जाएगा, रूट ओवर। ये आपने समझा, ए बी क्या हो जाएगा, स्क्वायर यहाँ से मैंने हटा दिया, इस तरफ आ गया तो रूट हो गया। तो that is आप बोल सकते हैं, that is हम लोग क्या बोल सकते हैं, that is कि ए बी इक्वल टू, है ना, आप यहाँ लिख लीजिएगा इसको, A B equal to root over, अब इसको थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, x two minus x one को आगे लिख लेते हैं, तो x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो I hope कि ये आपको समझ में आ गया होगा। इस तरह से ये डिस्टेंस फॉर्मूला बन गया, ठीक है। ए बी क्या निकला, डिस्टेंस फॉर्मूला क्या हो गया बताइए हमारा, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो ये हो गया हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला। तो I hope इसमें आपको कहीं दिक्कत नहीं होना चाहिए। खाली आपको ये ध्यान रखना है कि हम हमें ये राइट एंगल ट्रायंगल में जाना था, है ना, इस राइट एंगल ट्रायंगल में जाना था। ए ई निकालने के लिए मैंने क्या किया, बी निकालने के लिए क्या किया, और इस तरह से आप ए बी निकाल सकते हैं। I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अगले वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज को लेकर डिस्कस करेंगे, एक्सरसाइज सेवन पॉइंट वन जो कि हमारा पहला एक्सरसाइज है उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए आप प्रैक्टिस करते रहिए।